inverter के इतिहास में अब तक का इससे पावरफुल inverter हमने नहीं देखा है। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपका वह इंतजार समाप्त हो रहा है जिसके लिए आप एक लंबे समय से कमेंट कर रहे थे कि एक ऐसे inverter का रिव्यू कीजिए जिस पर एसी, समरसेबल, कूलर, पंखे, इंडक्शन और घर का सभी लोड चलाया जा सके। तो एक लंबे इंतजार के बाद आपके लिए एक ऐसा ही प्रोडक्ट लेकर आया हूं। यह inverter Eapro कंपनी का 3000 वीए में MPPT solar टेक्नोलॉजी में कंपनी ने अभी-अभी इसको लॉन्च किया है। वीडियो में सभी कुछ आपको दिखाएंगे कि आपके घर के क्या-क्या अप्लायंस यह चला सकता है, कितनी इसकी चार्जिंग कैपेसिटी है, Solar कैपेसिटी कितनी है और भी बहुत कुछ बताने के लिए मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Microwave Nagal. और चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इसकी अनबॉक्सिंग के साथ साथ इसके सारे फीचर आपको बताते चलेंगे और उसके बाद इसकी टेस्टिंग करके आपको दिखाते हैं। Eapro कंपनी का यह Solar पीसीयू है, brand ambassador the great Khali हम देख रहे हैं। येलो और ब्लैक कलर की मैचिंग के साथ प्रोडक्ट बाहर से दिख रहा है। अभी इसको ओपन करके देखते हैं। MPPT off grid hybrid solar PCU है और बॉक्स के इस साइड में यहाँ पर बहुत सारे फीचर दिए गए हैं जिसकी लिस्ट आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। कंपनी ने 30 मंथ इसकी ऑन साइट सर्विस दी है, टोल फ्री नंबर भी यहाँ पर दिया गया है। बॉक्स के अंदर प्रोडक्ट के साथ यह इसकी यूजर गाइड दी गई है और वारंटी कार्ड भी इसका यही है। साथ में 4 डीसी फ्यूज दिए गए हैं। और दोस्तों बहुत ही सुंदर देखने में यह, अ, inverter लग रहा है। कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है और बहुत ही कॉम्पैक्ट सा साइज है। inverter को बैक साइड से हम देख रहे हैं तो दो फैन यहाँ पर दिए गए हैं। एक फैन inverter कार्ड के लिए होगा और एक फैन Solar कार्ड के लिए होगा। Battery के लिए केबल जो यहाँ पर हम देख रहे हैं 25 एम एम का केबल दिया गया है, बहुत हैवी कनेक्टर है। inverter में Solar कनेक्शन के लिए स्ट्रिप न देकर डायरेक्ट ही Solar कनेक्टर दिए गए हैं। यह Solar Panel का चैनल 1 है और यह Solar Panel का चैनल 2 है।
और है इसके संबंध में भी मैं
एक चैनल पर मैक्सिमम 40 एम्पियर का Solar करंट हम कनेक्ट कर सकते हैं, यानी दोनों चैनल में मिलाकर इस inverter की 80 एम्पियर तक Solar करंट की कैपेसिटी है। Solar Panel की वीओसी एक चैनल पर 34 वोल्ट से 88 वोल्ट तक की है, यानी इस पर 24 वोल्ट का एक पैनल जिसकी वीओसी 44 वोल्ट होती है, सिंगल पैनल भी जोड़ सकते हैं या 3 या 4 पैरेलल में भी जोड़ सकते हैं, और या दो-दो की सीरीज भी कनेक्ट कर सकते हैं। दो-दो पैनल की एक सीरीज यहाँ पर और दो-दो पैनल की एक सीरीज यहाँ पर, या दो-दो पैनल की दो सीरीज पैरेलल करके यहाँ पर और दो-दो पैनल की दो सीरीज को पैरेलल करके यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। यानी इस पर 300 वाट या 335 वाट के आठ पैनल आप कनेक्ट कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि आठ ही पैनल कनेक्ट करने हैं, आठ से कम भी कर सकते हैं। कुल मिलाकर इस inverter के साथ 2600-2700 वाट तक पैनल कनेक्ट किए जा सकते हैं। देखने में inverter बहुत ही सुंदर और क्लासिकल लग रहा है। इसको ओपन करके इसकी मैन्युफैक्चरिंग क्वालिटी भी आपको दिखाएंगे, लेकिन पहले जो उत्सुकता है कि कितना लोड यह चलाएगा वह आपको दिखाते हैं। inverter को battery के साथ कनेक्ट कर लिया है और इसको ऑन कर देते हैं और डिस्प्ले में हम देख रहे हैं कि 206 वोल्ट इसकी नो लोड पर है। अभी कोई लोड हमने नहीं चलाया है। नो लोड पर इसके एम्पियर भी देख लेते हैं और नो लोड पर battery से 1.67 एम्पियर कंज्यूम हो रहे हैं। और अब डिस्प्ले के साथ लोड कनेक्ट कर लेते हैं। 400 वाट का लोड इस समय चल रहा है और आउटपुट वोल्ट हम देख रहे हैं कि वही 206 वोल्ट है। तो 400 वाट लोड तक inverter के आउटपुट वोल्ट में कोई ड्रॉपिंग नहीं है। साथ साथ आपको बताते चलें कि यह inverter pure sine wave inverter है। लोड को और बढ़ाते हैं। 1000 लोड हमने कर लिया है। inverter के आउटपुट वोल्ट 203 वोल्ट है, कोई ड्रॉपिंग अभी तक नहीं है। लोड और बढ़ाते हैं। 1500 वाट का लोड हमने कर लिया है, आउटपुट वोल्ट 200 टिके हुए हैं। जबकि इस समय के जितने भी 2500 वाट या 3000 वाट के inverter हैं, 1500 वाट पर जाकर उनके वोल्ट 170 या 180 रह जाते हैं। अब लोड को बढ़ाकर इसकी मैक्सिमम लिमिट तक ले जाते हैं और ओवरलोड का विसिल आ गया है, डिस्प्ले भी ऑरेंज कलर का यहाँ पर हो गया है। लेकिन दोस्तों इस समय टेस्टिंग मीटर में लोड भी हम 1800 वाट का देख रहे हैं। 1800 वाट का लोड इस समय यह चला रहा है। 1800 वाट लोड पर इसकी आउटपुट 185 वोल्ट की है। अपेक्षा के अनुसार एक बहुत अच्छा पावरफुल inverter यहां हमें देखने में मिला है। 24 वोल्ट यानी दो battery में अब तक हमने जितने भी inverter टेस्ट किए हैं, कोई भी inverter 1600-1700 वाट लोड सीमा तक नहीं पहुंच पाता और हम यहां पर देख रहे हैं कि 1800 वाट लोड पर यह inverter टिका हुआ है। inverter के इतिहास में 24 वोल्ट का 1800 वाट लोड उठाने वाला inverter अब तक हमारे सामने नहीं आया है। यह पहला inverter है जिस पर मैंने 1800 से अधिक लोड चलाकर देखा है। इस inverter के साथ जो चार पुश बटन हम देख रहे हैं, इन्हीं से इसकी पूरी सेटिंग हो जाती है। इसकी सेटिंग के संबंध में भी जानना चाहेंगे तो आप कमेंट में जरूर लिखना, इसकी सेटिंग का वीडियो भी हम कभी आपको जरूर देंगे। अभी ग्रिड से इसके चार्जिंग एम्पियर और इसको ओपन करके भी आपको दिखाते हैं। टेस्टिंग मीटर को ग्रिड से कनेक्ट कर लिया है और inverter को ग्रिड से कनेक्ट कर लेते हैं।
460 वाट की एनर्जी से इस इनवर्टर ने battery को चार्ज करना शुरू कर दिया है और चार्जिंग के डीसी एम्पियर भी आपको दिखाते हैं। मीटर में हम देख रहे हैं कि 14.6 एम्पियर से battery चार्ज हो रही है। ग्रिड से भी चार्जिंग कैपेसिटी इनवर्टर की बहुत अच्छी है। यदि आप इनवर्टर के साथ Solar Panel कनेक्ट नहीं करेंगे तो ग्रिड से भी यह आपकी 150 एम्पियर की दो battery को पाँच से छः घंटे में फुल चार्ज कर देगा। यदि आप अच्छी battery लगाकर और सफिशिएंट कैपेसिटी के पैनल कनेक्ट करते हैं तो आराम से यह एसी के 10 एम्पियर तक का लोड चला सकता है। और एसी के 10 एम्पियर का लोड चलाने का मतलब है कि आपका 1 एचपी का समरसेबिल आराम से चल सकता है, डेढ़ टन का एसी भी इस पर आराम से चलाया जा सकता है। इसके अलावा भारी लोड में 1600 वाट तक का इंडक्शन भी इस इनवर्टर पर आप चला सकते हैं। लेकिन इस प्रकार के सारे लोड इकट्ठे नहीं चला सकते, या तो समरसेबिल चला सकते हैं, या एसी चला सकते हैं, या इंडक्शन चला सकते हैं। एक समय में एक लोड चलेगा। और जिस समय इस प्रकार के भारी लोड आप नहीं चला रहे होते हैं उस समय आप अपने घर के फ्रीज, वॉशिंग मशीन, फैन आदि लोड साथ-साथ चला सकते हैं। और दोस्तों अब इसको ओपन करके इसकी मैन्युफैक्चरिंग क्वालिटी भी आपको दिखाते हैं। अक्सर हमने इनवर्टर के कार्ड देखे हैं कि छोटी-छोटी सी हीट सिंक लगाकर बहुत कम मॉसफेट लगे हुए होते हैं। यहाँ पर हम हीट सिंक भी देख रहे हैं कि बहुत ही हैवी हीट सिंक है और मॉसफेट भी संख्या में काफ़ी लगे हुए हैं। हीट सिंक को ठंडा रखने के लिए एक फ़ैन हीट सिंक पर ही लगाया गया है और एक फ़ैन बाहर कैबिनेट पर लगाया गया है। प्योर Sine Wave inverter है, काफ़ी हैवी कार्ड इनवर्टर का यहाँ पर दिया गया है। और ऊपर हम जो देख रहे हैं यह कार्ड Solar के लिए कार्ड दिया गया है। और ट्रांसफार्मर की क्वालिटी भी आपको दिखा देते हैं। उम्दा क्वालिटी का ट्रांसफार्मर इसमें लगाया गया है, सात नंबर कोर में है, काफ़ी हैवी ट्रांसफार्मर है। दोस्तों जैसा कि हमने देखा कि कंपनी ने क्वालिटी में कोई कंजूसी नहीं की है, बेशक रेट इसके ज़्यादा हैं। इस समय इसका मार्केट प्राइस बाईस हज़ार ट्वेंटी टू थाउजेंड रखा गया है, लेकिन इसकी क्वालिटी के हिसाब से इसका रेट जस्टिफाई होता है। तो यदि आप 24 वोल्ट में एक बहुत अच्छा लोड चलाने वाला और एक बहुत अच्छी क्वालिटी का इनवर्टर सर्च कर रहे हैं तो इस इनवर्टर को आप ले सकते हैं, कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है, वारंटी भी अधिक है। Solar Panel भी आप इस पर अधिक से अधिक लगा सकते हैं, जिससे आप अपनी एनर्जी का अधिक से अधिक सेविंग कर सकते हैं। और दोस्तों यदि इस इनवर्टर के संबंध में आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट करके जरूर पूछ लेना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके शेयर जरूर कर देना और चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।